नमस्कार, Har Khabar में आपका स्वागत है। आपके साथ हाजिर हूं मैं कंचन
और मैं हूं आपके साथ अमित शर्मा। तो आज एक बहुत बड़ा दिन है, आज नतीजों का दिन है। पांच राज्यों में विधानसभा का चुनाव हुआ और उसके बाद आज इनका परिणाम आना है। पंजाब में एक बार फिर से क्या कांग्रेस वापसी करेगी, क्या यूपी में बीजेपी एक बार फिर से वापसी करेगी, क्या मणिपुर में एक बार फिर से बीजेपी वापसी करेगी, क्या गोवा में एक बार फिर से बीजेपी सत्ता पर काबिज होगी, क्या उत्तराखंड में बीजेपी इतिहास रचने में कामयाब हो पाएगी? ये वो सवाल है जिनका जवाब कंचन आज मिल जाएगा।
बिल्कुल, तो सभी की नजर टिकी हुई है और बज चुके हैं आठ, यानी कि शुरू हो चुकी है मतगणना। सबसे बड़ी बात है कि आज सबकी निगाहें टिकी हुई हैं कि आखिर क्या होगा, क्या कमल का फूल खिलेगा या फिर साइकिल चलेगी या फिर पंजा मजबूत होगा। अपने आप में कई बड़े और अहम सवाल आज के और बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं, थोड़ी ही देर में शुरू होगी काउंटिंग। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर टीवी स्क्रीन पर, बस थोड़ी ही देर में मतगणना होनी है। आठ बज चुके हैं, यूपी समेत पांच राज्यों के चुनावी नतीजे सामने होंगे। यूपी पंजाब के नतीजे आएंगे सामने। यूपी, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा, मणिपुर में मतगणना शुरू हो चुकी है। आठ बज चुके हैं, मतगणना शुरू हो चुकी है।
बिल्कुल, और जैसे ही घड़ी की सुई आठ बजाए घड़ी की सुई ने, उसके साथ ही मतगणना शुरू हो गई है। और जिस तरीके से हम लगातार आपको बता रहे हैं कि पहले जो पोस्टल बैलेट के जरिए वोट पड़े पहले उनकी गिनती शुरू होगी, यानी कि पहले उनकी गणना की जाएगी और उसके बाद साढ़े आठ बजे ईवीएम के जरिए जो वोट पड़े उनकी गिनती शुरू होगी। और चलिए हम अब सीधा रुख करेंगे हमारे काउंटिंग सेंटर का, जहां से जागृति हमारे साथ जुड़ गई है मेरी सहयोगी। जागृति, क्या जानकारी आपके पास?
जी बिल्कुल अमित, जो है मतगणना शुरू हो चुकी है, आठ बज चुके हैं और पांचों राज्यों में अब मतगणना शुरू हो चुकी है। ऐसे में देखने वाली बात यह भी होगी कि कहां इस बार बीजेपी अपनी वापसी कर पाएगी, क्या पंजाब में इस बार दोबारा कांग्रेस सत्ता में वापस आएगी या उत्तर प्रदेश में दोबारा बीजेपी वापस आएगी, ये भी एक देखने वाली बात होगी। फिलहाल पांचों राज्य उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, मणिपुर और गोवा, पांचों राज्यों में जो है वो मतगणना शुरू हो चुकी है। ऐसे में विवेक भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। विवेक, मतगणना शुरू हो चुकी है।
बिल्कुल मतगणना शुरू हो चुकी है, पांचों राज्यों में मतगणना शुरू हो चुकी है। सबसे पहले बैलेट पेपर की जो वोट है उनको काउंट किया जाएगा, उसके बाद में ईवीएम की काउंटिंग शुरू की जाएगी और जैसे जैसे रुझान सामने आएंगे सबसे पहले Har Khabar आप तक ये सारे रुझान पहुंचाते रहेगा। पांचों राज्यों में मतगणनाएं शुरू हो चुकी है। उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर, ये पांच ऐसे राज्य हैं जहां पर विधानसभा चुनाव हुए हैं। आज का इंतजार, आज की तारीख का इंतजार बेसब्री से किया जा रहा था, क्योंकि सत्ता के सिंहासन पर किसका राज होगा ये आज तय हो जाएगा। तो उत्तराखंड, गोवा, मणिपुर, पंजाब और उत्तर प्रदेश में मतगणना शुरू हो चुकी है। बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं हम। और सबसे जरूरी बात यह है कि क्या उत्तर प्रदेश में बीजेपी रिटर्न करती है, क्या पंजाब में कांग्रेस रिटर्न करती है, यह बड़ा सवाल होगा। उत्तराखंड में भी आ, ऐसे कुछ समीकरण वहां से भी निकलकर सामने आएंगे। अभी धीरे धीरे रुझान आने शुरू हो जाएंगे, वो रुझान भी हम आप तक सबसे पहले पहुंचाएंगे।
जी, तो पांचों राज्यों में जो है मतगणना शुरू हो चुकी है।
ऐसे में यूपी, पंजाब, मणिपुर, गोवा और उत्तर प्रदेश, ये पाँचों राज्य जहाँ आज ये तस्वीरें साफ हो जाएँगी कि आखिर कहाँ जो है आ, सरकार बन पाएगी। फिलहाल अमित हमारे सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हुए। अमित, क्या लगता है इस बार, क्योंकि पाँचों राज्यों में जो है मतगणना शुरू हो चुकी है?
तो बिल्कुल अब वोटों की गिनती शुरू हो चुकी है। पोस्टल बैलेट के जरिए जो वोट पड़े पहले उनकी गिनती की जाएगी और उसके बाद साढ़े आठ बजे ईवीएम के जरिए जो वोट पड़े उनकी गिनती शुरू हो जाएगी। करीब नौ बजे पहला रुझान हम सबके सामने होगा और जैसे जैसे वोटों की गिनती आगे बढ़ेगी धीरे धीरे जो नतीजे हैं वो जो रुझान है वो नतीजों में तब्दील होते हुए नजर आएंगे। कंचन।
बिल्कुल, तो सीधे काउंटिंग सेंटर चलेंगे जहां से हमारी सहयोगी सृष्टि बनी हुई है। सृष्टि, क्या कुछ जानकारी मिल रही है? आप काउंटिंग सेंटर पर है, क्या कुछ नजारा, क्या कुछ देखने को मिल रहा है, क्योंकि शुरू हो चुकी है मतगणना। बिल्कुल, उससे पहले एक बड़ी खबर और आपको बता दें, पांच राज्यों के नतीजे में दिग्गजों की किस्मत का आज फैसला होगा। कुछ ही देर में तस्वीर भी धीरे धीरे साफ होती चली जाएगी। पांच राज्य में मतगणना शुरू हो चुकी है, आठ बज चुके हैं, वक्त निकल चुका है, वोटों की गिनती शुरू हो चुकी है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, लगातार Har Khabar आपको एक एक अपडेट पहुंचा रहा है, एक एक अपडेट पर Har Khabar की नजर, और आज तस्वीर साफ हो जाएगी कि आखिर जनता जनार्दन ने किस पर भरोसा जताया है। क्या फिर से कमल का फूल खिलेगा या फिर साइकिल चलेगी या फिर हाथ का पंजा मजबूत होगा। काफी अहम यहां पर टक्कर देखने को मिल रही है। बड़ी और अहम खबर टीवी स्क्रीन पर इस वक्त की बड़ी और अहम खबर मतगणना को लेकर, यहां पर लगातार वोटों की गिनती शुरू हो चुकी है, मतगणना को लेकर तैयारियां भी पूरी हो चुकी है, दिग्गजों की किस्मत का आज फैसला होगा।
बिल्कुल सही कहा आपने कंचन, और ये अपने आप में आ, एक ऐतिहासिक दिन आज होगा, क्योंकि देखिए बड़ा सवाल यह है कि क्या यूपी में एक बार फिर से बीजेपी सत्ता में वापसी कर पाएगी। यूपी जो कि देश का सबसे बड़ा सूबा है, जहां से लोकसभा की 80 सीटें आती हैं, यूपी में किस तरीके से बीजेपी एक बार फिर से सत्ता पर काबिज होगी? क्या समाजवादी पार्टी जो बार बार इस बात का दावा कर रही है, एग्जिट पोल्स जो लगातार सामने आए उसको खारिज करती रही है, और समाजवादी पार्टी की ओर से यह दावा किया जा रहा है कि जो एग्जिट पोल्स हैं वो एक गलत परसेप्शन जो है वो बनाने की कोशिश करना है, लेकिन सच्चाई इससे कोसों दूर है। हालांकि अब जो असल नतीजे हैं वो हम सबके सामने होंगे, लेकिन क्या बहुजन समाज पार्टी जो बार बार अंडर करंट की बात कर रही थी, मायावती की ओर से बार बार यह कहा जा रहा था कि बहुजन समाज पार्टी को जिस तरीके से कम आंकने की कोशिश की जा रही है, ऐसी गलती कोई भी पार्टी ना करे, क्योंकि जनता जानती है कि बहुजन समाज पार्टी लोगों के हित में काम कर।